सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. And दोस्तों Realme 8 4G smartphone के अंदर Realme UI 3.0 का Early Access Second Batch का बीटा अपडेट जो कि यहाँ पर लाइव हो चुका है, इस बीटा फॉर्म को आप अपने डिवाइस में कैसे अप्लाई करोगे, इन सभी के बारे में इस वीडियो में ए टू जेड बताने वाला हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहे। तो दोस्तों Realme 8 4G smartphone में Realme UI 3.0 का Early Access Beta update को इंस्टॉल करने के लिए सिंपली आपको अपने डिवाइस के सेटिंग्स वाले ऑप्शन में चले जाना है, फिर software update में चले जाना है एंड वहां पर आपको राइट कॉर्नर में एक सेटिंग का लोगो देखने को मिलेगा, इसमें क्लिक कर लेना है। फिर आपको ट्रायल वर्जन शो होगा, उसमें क्लिक करना है। फिर आपको Early Access शो होगा एंड जैसे ही आप इस Early Access फॉर्म को अप्लाई करोगे तो आपके डिवाइस में Realme UI 3.0 का Early Access Beta update देखने को मिल जाएगा। बट दोस्तों अगर आप अपने डिवाइस में कुछ इंपॉर्टेंट वर्क करते हो तो इस अपडेट को मिस कर दीजिएगा एंड अगर आप कोई भी इंपॉर्टेंट वर्क नहीं करते हो तो सिंपली आप अपने डिवाइस में Realme UI 3.0 का Early Access Beta form के लिए अप्लाई कर सकते हो। एंड ये अपडेट अभी केवल लिमिटेड यूजर्स के लिए प्रोवाइड किया गया है, तो अगर आपको भी Realme UI 3.0 का Early Access Beta update को अपने डिवाइस में इंस्टॉल करना है तो जल्दी से अप्लाई कर दीजिएगा। बट इस अपडेट को अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल करने से पहले आपके डिवाइस में जो भी इंपॉर्टेंट डाटा है उसे आपको कॉपी कर लेना है, वरना इस अपडेट के साथ साथ आपके डिवाइस में जितने भी इंपॉर्टेंट डाटा है वो भी क्लियर हो सकता है। तो दोस्तों बस यही सभी लेटेस्ट अपडेट Realme 8 4G smartphone की तरफ से सामने निकल के आई थी, जो कि मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर दिया हो। एंड ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें, चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बाकी दोस्तों आप चाहे तो मुझे ट्विटर और इंस्टाग्राम दोनों में ही फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।